नमस्कार दोस्तों मैं रोहुन शर्मास वागत कतम सभी का आपके अपने चनल जोतिशन वास्तु में कैसे हैं आप सभी आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं COVID-19 Third Wave के बारे में बहुत सारे मेसेज лес आ रहे थे हैं कि सर अब तो गुरु का भी राशी परिवर्तन हो चुका है सूरिय का भी राशी परिवर्तन हो क्या क्या कोरोच का आप एक बार इस पर प्रकाश डालिये हाला कि मैंने बहुत सारे वीडियोस अभी COVID-19 third wave के उपर आपको बना के दे दिये हैं और clear calculations बना दिये आज उसी calculation को और ज़दर depth में ले जा कि आपको बताने वाला हूँ कि आखिर कहां क्या कैसे होने वाला है हर व्यक्ति जानना चाता है कि COVID-19 कप कहां कैसे आएगा कौन सी डेट को आएगा कौन सी डेट तक रहेगा सारे के सारे सवाल आप सभी के मन में हैं और इसको जांचने का तरीका भी हर एक व्यक्ति का अलग-अलग हो रहा है साइन्टिस्ट अपने तरीके से अनलेसिस करने की कोशिश कर रहे है मेडिकल रिसेलचर अपने तरीके से अनलेसिस करने की कोशिश कर रहे है एस्ट्रोलजर अपने तरीके से अनलेसिस कर रहे है वो सही तारीख जहाँ पर COVID-19 के आने का अंदेशा यहाँ पर जादा बनता है उमीद करूँगा कि आज का यह वीडियो आपको बहुत ही जादा अच्छा लगेगा और बहुत ही जादा फायदेमत आपके लिए हो सकता है यहाँ पर वीडियो शुरू करने से पहले एक और चीज़ आपके लिए पताता हूँ एक बहुत अच्छी न्यूस बता रहा हूँ आपसे लिए खासकर जैपूर वालों के लिए तो बहुत अच्छी न्यूस रहेगी मैं यहाँ पर जैपूर विजिट कर रहा हूँ इस वीक में प्लान कर रहा हूँ अभी फ्राइडे सैटेडे संडे अलबी इन जैपूर और अभी रुकने का कुछ फिक्स नहीं हुआ है तो अगर आपके ज्यान में अगर ऐसा कोई प्लेस हो जहां पर मुझे सारी फैसलिटीज मिल पाएं और मैं आप सभी से आराम से मिल पाऊं तो प्लीज मुझे वाट्सप पे जरूर बता दीजीगा ताकि मैं एक अच्छा प्लेस ले पाऊं और एक अच्छा प्लेस पर चाहते हैं और मिलके अपनी कुंडली का अनलिसिस करवाना चाहते हैं तो भी आप मुझे संपर कर सकते हैं आगे की सारी डीटेल में आपको वाट्सप पे बताऊंगा और सारी जानकारी के बाद जो बुकिंग प्लेस होगा वो आपको थोड़ा लेट बताऊंगा बट यस जैपूर आने का पूरा पूरा प्लान है और कमिंग विक में I am coming जैपूर नाओ चली आप शुरू करते हैं इस वीडियो को यहाँ पर कि कैसे और किस तरह से COVID-19 यहाँ पर आपको हिट करने वाला है और कैसे किस तरह से COVID-19 आपको यहाँ पर फाइदा और नुकसान देने व वाली हैं गुरू यहाँ पर जो है वो राशी परिवर्तन कर चुका है और साती साथ गुरू राशी परिवर्तन करके अभी वकरी चाल पर मकर राशी में नीचका भी हो चुका है तो गुरू ने भी यहाँ पर अपना काम कर दिया सूर्य ने भी राशी परिवर्तन कर दिया है और सूरीय राशी परिवर्तन करके कन्या राशी में आ चुके हैं तो सूरी निली पर अपना काम बकू भी यहाँ पर निबाली है शनी अपने कर्म कफल देने के लिए पूरी तरह से प्रिपेर हो चुके हैं और यहाँ पर अब गेम शुरू होने वाला है बहुत जल्दी य यहाँ पर 20 नवेंबर तक रहने वाले हैं और अगर हम हिस्ट्री को देखें तो भाया को लाने में या को भढ़ाने में या को खराब करने में और लोगों को नुक्सान पहुचाने में जुपिटर का तो बहुत बड़ा रोल है आपर जब जुपिटर का इतना बड़ा रोल वोग्न्स और समनल सरत लोगों पर इतना खराप्रभाव नहीं डालेगा देकिए cream-andingan już को जीव कारण को जैता है मतलब कि एक इनसान के life के उपर गुरू का अपना मैत होता है कैसा इसलाव होता है और गुरू जब नीच के जाते हैं तो वहाँ पर human life में danger पार्ट जादा आता है और positive पार्ट कम आता है इसी कारण से आप देखीगा कि चीजे जो है वो कहीने के negative जादा हुई थी last time भी जब Jupiter ने transit किया था और इस बार भी कहीने के ऐसा अंदेशा लगाया जा रहा है अब similarity क क्या है पिछली बार में और इस बार में क्या differences है और क्या खराबी है और क्या अच्छा ही है तो पहली चीज़ तो यह कि लास्ट टाइम जब जूपिटर मकर में आया था तब वो डेरिक्ट था रेट्रोगेट नहीं था इस बार जब जूपिटर उसमें जा रहा है तो यह रेट्रोगेट पोजिशन पर जा रहा है पतलब की रेट्रोगेट शनी डेरिक था इस बार सेटन भी यहां पर रेट्रोगेट जा रहा है तो यह दो तो बड़े परिवर्तन यहां पर देखने को मिल रहा है और डेरिक पोजिशन जो है वह यहां पर अभी नहीं देखने को मिल रही तीसरी चीज यहाँ पर अगर देखा जाए तो तीसरी चीज यहाँ पर क्या होने वाली है एक और बड़ा परीवर्तन एक और बड़ी चीज जो हाँ पर होने वाली है वो है मरकरी और वीनस का involvement जी हाँ इस पूरे गेम में जो सबसे बड़ा रोल प्ले करने वाला है वो है मरकरी और वीनस बुद्ध और शुक्र यह दो ऐसे ग्रह हैं जो छोटे हैं दिखने में मासूम से हैं दिखने में बट इस बार यह बड़ा काम करने वाले हैं इस बार यह गुरू और शनी को भी पीछे रखने वाले हैं अब आप सोचेंगे कि यह कैसे संभव है आखे ऐसी कौन सी गणित लग रही है आपे बट सारी डिटेल नहीं बता सकता अभी बट हाँ ग्रहों का खेली कुछ ऐसा है कि सारी डिटेल आपको अगर बता भी दो तो शायद आप अचमबित हो जाएंगे या अस सब्सक्राइब करनी है चलिए अब देखते हैं यहां पर कि किस तरह से जोपिटर विल वर्क किस तरह से चेटन विल वर्क एंक किस तरह से मर्कृरी इन वीनस विल और हिर्ट तो यहां पर सबसे पहली चीज जो क्या आपको करनी है वह important चीज़े यहां पर कि आपको time division ध्य शुरुआत हो चुकी है पर हाला कि अभी भी हमें असर नहीं देखने को बिला इवन दो अगर अब ध्यान देंगे तो इसी बीच में 14 सेप्टेंबर के बाद ही भारत ने दो करोड़ वैक्सिन का रिकॉर्ड बनाया है इस यूज रिकॉर्ड और हमारे देश के प्रदामत्री जी के बर्थडे पर ये रिकॉर्ड बना है जो कि कहीने के इत्तिफाक से 14 सेप्टेंबर के बाद बनता है मतलब कि जुपिटर के रेट्रोगेट होके नीच राशी में आने के बाद और सूरी के राशी पर ये वरतन के बाद यहाँ पर रिकॉर्ड में देखने को मिला तो ये एक प्लस पॉइंट है हमारे पास दूसरी चीज अगर हम देखें यहाँ पर तो अब जुपिटर यहाँ पर जो है वो अपना काम करना दिरे दिरे शुरू करेंगे और शनी से वो सारी काम करवाएंगे जो वो लास्ट नहीं करवा पाए थे अब आपको चाहिए यह बा फाइनल कोरोना लेक फाइनल टच जो दिस्कुम दे रहा होता है वो यहाँ पर देने को देखा जाएगा यह जो कोरोना का इंपक्ट रहेगा यह आपका शुरू होता है 22nd 23rd September के बाद से बंदब कि अभी से 3-4 दिन के बाद से यहाँ पर कोरोना का इंपक्ट शुरू हो ज जाएगी और इंपक्ट अगर हम देखें आप तो 27th of September के बाद से हमें एक बड़ा इंपक्ट यहाँ पर देखने को मिल सकता है किसी दूसरी कंट्री में भारत में नहीं बट किसी और कंट्री में हमें 27th of September के बाद एक बड़ा इंपक्ट देखने को मिल सकता है जहां पर य rumors ऐसी न्यूज ऐसी बातें कही न कहीं कहीं जा सकती हैं तीसरी important चीज 11th of October यह वो डेट होगी जब भारत में मैं बात कर रहा हूं इंडिया की ध्यान रखिएगा 11th of October या फिर आप मानगे कि यह 10 to 12 October यह दो दिन जो रहेंगे यह भारत के लिए important रहेंगे यहां पर भारत में कहीं न कहीं बड़ी चीज या बड़ी news या फिर बड़ी rumors या फिर बड़े cases सारी चीजें संभव है यहां पर और यह होता हुआ दिखाई दे सकता है 10 to 12 October के बीच में अगर भारत संभल जाता है 10 to 12 October के बीच में अगर भारत में cases नहीं बढ़ते हैं तो फिर यह भारत के लिए बहुत अच्छी बात है हमारे देश के लिए बहुत ही जादा रहत वाली बात रहेगी अगर इस डेट के अंतराल में भारत में cases नहीं बढ़ते तो America की जिसे मैंने बात करी थी तो America का जो टाइम फ्रेम रहेगा वो थोड़ा सा बड़ा टाइम फ्रेम रहेगा 7 तारीक से लेके 9 या 10 तारीक तक के बीच में America को संभल के रहना है 7 to 9 के बीच में America को संभल के रहता है तो वहाँ पर आने वाला समय उसके लिए अच्छा चला हैं इसी तरह से 12 to 16 के बीच का जो समय रहेगा यह European countries के लिए काफी ज़्यादा important रहेगा 12 से 16 के बीच का जो समय है यह यह बहुत ही ज़्यादा मैत्वर्ण समय है European countries के लिए तो इस तरह से कोरोना का pattern कहीन की चलता हुआ नजर आएगा आज जब आप यह वीडियो देख रहे हैं तो almost almost 19 सेप्टेंबर यह आपको दिखाई दे रहा है 19 सितंबर से लेकि अभी 10 October के बीच में 20 दिन का समय है almost almost 20 दिन है हमारे पास अपने आपको बचाने के लिए अपने को क्यो ओर करने के लिए अपनी immunity को स्ट्रॉंग करने के लिए और अपने आपको राहत की सांस देने के लिए कूँकि हमें बस यही प्रेव करनी है कि कोरोणा हिट ना करे कोरोणा परेशान ना करे ृप किसी और क्सी भी दर शेक को लेकि आपको सुन लीजिएगा, नोट करके रख लीजिएगा बहुत ही जाद अची न्यूज है ये ऐसा हो सकता है 11 तारीक से लेके 11 अफ अक्टोबर से लेके 18 अफ अक्टोबर के बीच का जो समय रहेगा ये मेडिकल साइंस के लिए बहुत ही जादा महत्वण समय रहने वाला है जी हाँ, 11 अफ अक्टोबर से लेके 18 अफ अक्टोबर के बीच का जो समय रहेगा ये मेडिकल साइंस के लिए काफी जादा महत्वण समय रहेगा इस समय में कोरोना की वैक्सीन को लेके कोई बड़ी न्यूज आ सकती है कोरोना की फाइनल मेडिसीन को लेके कोई बड़ी न्यूज आ सकती है कोरोना के लिए एक एफेक्टिव वैक्सीन या मेडिसीन आपके बीच में आ सकती है ऐसे चांसे यहां पर बनेंगे और साथी साथ कोरोना के अलवा किसी और बड़ी बिमारी के उपर भी एक बड़ा यहां पर result देखा जा सकता है एक अच्छी success यहां पर देखी जा सकती है 11 से 18 medical science के लिए एक बहुती ज़्यादा shining period रहेगा 11 से 18 medical science अपने आप में काफी ज़्यादा improve कर सकती है और अगर किसी research में अटक रहे हैं किसी research में परिशानी आ रही है तो this is the time to solve all the puzzles, all the troubles in the research and give the right thing to the humans or publics तो यह यहां पर फाइदा लेने का मौका है तो देखे time period में खराबी भी है, time period में अच्छाई भी है time period में ठहराओ भी है, time period में यहां पर थोड़ा सा सावधानी रखने की भी चीज़े हैं तो यह वो समय है जहां पर हमें Jupiter के retrogation को और Jupiter की चाल को ढंक से समझना होगा और इसको अच्छे से आपर करने की कोशिश करनी होगी उमीद करता हूं कि आप सभी इस बात को समझ गया होंगे कि किस तरह से कहां पर कोरोना हिट कर सकता है कितने level पर हिट कर सकता है अब देखिए एक और final आपको इस statement यहां पर देता हूं अगर हम इस time duration में जो हम बात करें September and October की इन दो महिनों में अगर हम बात करें कि कोरोना हिट करेगा तो मुझे लगता है कि बहुत छोटे अंतराल के लिए हिट करेगा बड़े अंतराल के लिए हिट नहीं करेगा दूसरी चीज़ कोरोना हिट करके क्या तबाही मचाएगा तो again I will be on my words देट कि इतनी ज़ादा तबाही नहीं मचाएगा जितनी इसने पहले मचाई थी तो इस बार जो तबाही रहेगी वो short term के लिए रहेगी और controllable रहेगी ऐसे chances यहां पर दिखाई देते हैं बाकी तो हमारे उपरे कि हम उसको किस तरस से control करते हैं या किस तरस उसको बिगाड़ने की कोशिश करते हैं उमीद करूँगा कि आप सभी को यह calculation समझ में आया होगी यह video समझ में आया होगा और मेरी बात यहां पर आप सभी को समझ में आया होगी उमीद करता हूँ कि आप वीडियो को लाइक करेंगे प्लीज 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 लाइक का बटन दबा दीजीगा चैनल को subscribe जरूर से करिएगा इसके अलावा अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाते हैं कुछ भी जाना चाते हैं अपने बारे में कुछ समझना चाते हैं आप मुझसे संपर कर सकते हैं मैं पूरी पूरी कोशिश करूँगा आपकी हर संभाव मदद यांपर कर सकूँ धर्निवाद